स्वागत है दोस्तों आप सभी का अपने Youtube Channel में। दोस्तों आज का ये वीडियो दोस्तों जेक बोर्ड के Class 10 के सभी विद्यार्थी के लिए दोस्तों आज का ये वीडियो सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो होने वाला है, ठीक है। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग देखने वाले हैं झारखंड विद्युत परिषद एनुअल सेकेंडरी एग्जामिनेशन 2023। कहने का मतलब दोस्तों आज का ये वीडियो मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2023 के सभी विद्यार्थी के लिए, जो विद्यार्थी 22 मार्च को हिंदी का एग्जाम देने वाला, दोस्तों आज का ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग जो है चालीस ऐसे इंपॉर्टेंट एमसीक्यू प्रश्नों को सोल्व करने वाले हैं जो आपका बाईस मार्च के हिंदी के पेपर में डायरेक्ट पूछा जाएगा। तो दोस्तों वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा और जितना भी दोस्तों उनको जरूर शेयर कीजिएगा। और दोस्तों आज का ये वीडियो जरा सा भी स्किप करके जाने का कोशिश मत कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आज का ये वीडियो आपके 22 मार्च के बोर्ड एग्जाम के लिए सबसे ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो होने वाला है। चलिए आज का ये शानदार वीडियो का स्टार्ट करते हैं। वीडियो पर अंत तक बने रहेगा और जो भी बंदा चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेट कर लीजिएगा, ठीक है। जिस प्रकार से समय डेढ़ घंटा दिया दोस्तों, जिस प्रकार से पूर्णांक चालीस नंबर का है, जिस प्रकार से कहा है समान निर्देश में दोस्तों कि सावधानी पूर्वक सभी विवरण ओएमआर शीट पर भरे, इसी प्रकार से आपको एग्जाम में देखने को मिलने वाला है। चलिए आज का ये शानदार वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर देखिए खंड का है अपठित बोध, ठीक है, और इसमें सबसे पहले आपको गद्यांश दिया। गद्यांश कहता है किसी भी व्यक्ति को अपने देश से प्रेम होता है, देश प्रेम स्वाभाविक है। हम जिस देश में रहते हैं, ठीक है, उसका हमारे ऊपर भारी ऋण होता है। हम सभी हम देश की जलवायु में पलते हैं, देश की मिट्टी में ही गिरकर उठकर बड़े होते हैं। धरती माँ के द्वारा दिए गए अन्न से हमारा भरण पोषण होता है। देश के रीति रिवाज को निभाना, विभिन्न धर्मों को सम्मान की दृष्टि से देखना तथा उन पर गर्व करना देश प्रेम है। हमें देश की उन्नति के लिए सभी को समान समता और सहिष्णुता का पाठ पढ़ाना और पढ़ना चाहिए। तो ये दोस्तों पूरा जो आपका गद्यांश ये देश के बारे में लिया गया है। देश प्रेम में किस प्रकार से आप जो है गिरकर उठकर जो है बड़े होते हैं, जिस प्रकार से दोस्तों कहा गया है कि देश के मातृभूमि में ही आप जो पलकर बड़े होते हैं, इसी प्रकार का गद्यांश। चलिए गद्यांश का पहला प्रश्न कहता है कि हम किसके ऋण ऋणी है, ठीक है, हम किसके ऋणी है? तो दोस्तों हम जो है मातृभूमि के ऋणी है, ठीक है, यानी कि हम जो है मातृभूमि के ऋणी। ऑप्शन से यहाँ पर राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए दो नंबर कहता है कि मनुष्य की श्रेष्ठता है, तो मनुष्य की श्रेष्ठता किसमें है दोस्तों? तो मैंने अभी आपको बताया कि गिरकर उठकर बड़ा होता है वही मनुष्य की श्रेष्ठता होता है, ठीक है। जो व्यक्ति गिरकर उठकर बड़ा होता है समझिए कि वो बड़ी दुविधा संकट में पड़ा है और वही दोस्तों सफलता प्राप्त करता है, उसी को हम लोग जो है मनुष्य की श्रेष्ठता कहते हैं। इसलिए कहते हैं आप सभी इतना मेहनत कीजिएगा तो बाईस मार्च को जो बोर्ड एग्जाम है, ठीक है, चालीस नंबर का ऑब्जेक्टिव, चालीस का सब्जेक्टिव होगा और बीस का आपका जो स्कूल से मिलेगा, समझिए कि आपको सौ में सौ लाना है, ठीक है। तो इस तरह से मेहनत कीजिए। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं, तीन नंबर क्या कहता है, हमारा भरण पोषण किसके द्वारा होता है? तो हमारा भरण पोषण दोस्तों किसके द्वारा होता है? तो धरती माँ के द्वारा दिए गए अन्न से होता है, ठीक है। जो धरती माँ में जो अन्न उपजाते हैं धान गेहूं, उसी से आपका जो है भरण पोषण होता है और हमारा भी। चलिए नेक्स्ट चार नंबर क्या कहता है, कि देश की उन्नति के लिए हम क्या करें, तो देश की उन्नति के लिए दोस्तों हम लोग हमें क्या करना चाहिए, अपने रीति रिवाज को निंदा करें नहीं, तो देखिए अपने मन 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 का कार्य करें नहीं, हमें ऋण लें नहीं, तो सभी को समता तथा सहिष्णुता का पाठ पढ़ाए और पढ़े, ये आपका जो है राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। देश की उन्नति यही इसका राइट आंसर, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर। चलिए कहता पांच नंबर कि देश प्रेम क्या है, तो देश प्रेम क्या है दोस्तों, तो देश के प्रति रीति रिवाजों को निभाना और विभिन्न धर्मों को समान, ये आपका देश के प्रति क्या है, तो प्रेम है, ठीक है। देश प्रे-, देश प्रेम क्या होता है, तो देश के प्रति रीति रिवाजों को निभाना और विभिन्न धर्मों को सम्मान करना, ये आपका देश प्रति, देश के प्रेम, देश के प्रति क्या है, प्रेम है। चलिए नेक्स्ट क्या कहता है, एक पद्यांश दिया है दोस्तों, प्यारा सा पद्यांश से कहता है, क्या कहता है कि लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, ठीक है। नन्ही चिटिया जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवारों पर सौ बार फिसलती है। बहुत ही अच्छा पैसेज है दोस्तों, ये आपका जो है हरिवंश राय बच्चन के द्वारा लिखा गया है, जो कि अमिताभ बच्चन के पिताजी थे, ठीक है। मन का विश्वास रंगों में साहस भरता है, चढ़कर गिरना गिरकर चढ़ना ना रहता है, आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होता है, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होता, ठीक है। डुबकिया सिंधु में गोताखोर लगाता है, जा जाकर खाली हाथ लौटकर आता है, मिलते नहीं सहज के मोती गहरे पानी में, बढ़ता दुगना उत्साह इसी हैरानी में। मुट्ठी इस मुट्ठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती। तो चलिए हरिवंश राय बच्चन के द्वारा प्यारा सा आपका गद्यांश दिया गया, बहुत इंपॉर्टेंट गद्यांश है दोस्तों। चलिए क्या कहता है कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, तो कहता है प्रश्न छह नंबर कि किस से डरकर नौका पार नहीं होती, तो लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, ठीक है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। सात नंबर कहता है नन्ही चिड़िया दाना लेकर कहाँ चढ़ती है, तो चढ़ती है दीवारों पर सौ बार फिसलती है, यानी ऑप्शन से इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं, आठ नंबर क्या कहता है कि मन का विश्वास रंगों में क्या भरता है, तो मन का विश्वास दोस्तों रंगों में साहस भरता है, उमंग भरता है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए नौ नंबर कहता है कि सिंधु में दुबकिया कौन लगाता है, तो गोताखोर दोस्तों सिंधु में जो दुबकिया लगाता है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए दस नंबर कहता है कैसे लोग की कभी हार नहीं होती, जो कोशिश करता है उसकी कभी हार नहीं होती, और आप भी कोशिश करिए, मेहनत के साथ पढ़ाई कीजिए और 22 मार्च को हिंदी में 100 में 100 पूरा कर लीजिए, ठीक है। 20 नंबर एग्जाम, 20 नंबर स्कूल से मिलने के बाद, ठीक है, क्योंकि तो 80 नंबर का आपका एग्जाम होगा, आप तो 80 नंबर आपके हाथ में, लेकिन 20 नंबर आपके स्कूल में, तो आपके स्कूल में आपके व्यवहार से दोस्तों नंबर दिया जाता है, उपस्थिति के आधार पर नंबर दिया जाता है, प्रैक्टिकल के आधार पर नंबर दिया जाता है, ठीक है। तो चलिए कहता खंड खा दोस्तों व्याकरण है, कहता है इनमें से कौन कौन इनमें से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है, तो अकर्मक क्रिया कौन होगा दोस्तों, जिसमें कर्म नहीं होगा, जिसमें कर्म खोजिएगा, ठीक है, कर्म नहीं मिलेगा। तो सीता गाना गाती है, क्या गा रही है, गाना गाती है। वह किताब पढ़ता है, क्या पढ़ता है, किताब पढ़ता है। लता चाय पीती है, क्या पी रही है, चाय पी रही है। तो तीनों में कर्म मिल रहा है, लेकिन सी ऑप्शन चेकआउट कीजिए तो मोहन सो रहा है, कैसे सो रहा है, क्यों सो रहा है, इसमें कर्म नहीं मिल रहा है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है, इस, इसका जवाब नहीं मिल रहा। चलिए बारह नंबर कहता है कौन सा वाक्य सकर्मक क्रिया का उदाहरण है, ठीक है। तो पहला कहता है बच्चा रोता है, तो कैसे रोता है, क्यों रोता है, इसमें मिल रहा है कर्म, इसमें है नहीं है, जिसमें कर्म है वही आपका सकर्मक क्रिया होगा, ठीक है। लड़का हंसता है, कैसे हंसता है, क्यों हंसता है, इसमें भी कर्म नहीं है, ठीक है। पक्षी उड़ रही है, कहाँ उड़ रही है, क्यों उड़ रही है, इसमें भी नहीं मिल रहा जवाब, ठीक है। अब देखिए सी ऑप्शन चेकआउट कीजिए तो रीता जो खाना खाती है, क्या खाती है, तो खाना खाती है, यानी इसमें कर्म मिल रहा तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। अब तेरह नंबर कहता है कि जलज का अनेकार्थिक नहीं है, तो जलज का अनेक, जलज का दोस्तों अनेकार्थिक कौन नहीं है, जलज माने कमल भी होता है, मोती भी होता है और मच्छी मछली भी होता है, लेकिन बादल नहीं होता, ठीक है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अब कहता है चौदह नंबर कि दो पदों या दो दो पदों या दो शब्दों के में से तीसरा पद क्या कहलाता है, दो पदों, ठीक है, और दो पदों या दो पदों के मेल से बना तीसरा पद सो समास कहलाता है, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अब नेक्स्ट कहता है कि प्रतिदिन कौन सा समास है दोस्तों, तो प्रतिदिन प्रति पहले आ रहा है, प्रति अव्यय है तो अव्यय भाव समास हो जाएगा, ऑप्शन से इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट कहता है सोलह नंबर की नीला है जो नील, नीला है जो कंठ, नीलकंठ, ठीक है, किस समास का विग्रह है, तो दोस्तों इस टाइप का प्रश्न रहेगा, चाहे आपको पूछ दिया जाए कि नीला है जो अंबर, नीलांबर, ठीक है, नीला है जो कंठ, नीलकंठ, ये दोस्तों इस टाइप का जो प्रश्न है बहुव्रीहि समास में आता है, यानी ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट दोस्तों सत्रह नंबर का प्रश्न कहता है कि जब वर्षा होती है तब मोर नाचते हैं। देखिए एक वाक्य है जब वर्षा होती है, उसके बाद तब इस दोनों को जोड़ता है और मोर नाचती है, ठीक है। तो ये दोस्तों क्या मिश्र वाक्य का उदाहरण, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है, दो वाक्यों को जोड़ रहा है, ठीक है। चलिए अठारह नंबर कहता है कि जिस वाक्य में कर्ता के काम को प्रधानता दी जाती है उसमें से वह कौन सा वाच्य होता है, तो जिसमें दोस्तों कर्ता का प्रधानता दी जाती है वो कर्तृवाच्य होगा, जिसमें कर्म का प्रधानता दी जाती है वो कर्मवाच्य हो जाएगा, जिसमें भाव का प्रधानता दी जाती है वो भाववाचक हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको समझ में आ गया। चलिए उन्नीस नंबर कहता है कि बालक चांद डैश देख रहा है, तो बालक चांद की ओर देख रहा है, ठीक है, चांद के पार चले। चलिए ऑप्शन से इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए अब बीस नंबर कहता है निम्न में से कौन सा शब्द समुच्चय बोधक अव्यय अथवा है, अव्यय शब्द है दोस्तों, अव्यय शब्द कौन हो जाएगा, जो दो शब्दों को जोड़ता है, ठीक है, जहां पर जोड़ने का काम होता है धीरे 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 से कोई शब्द को जोड़ते हैं नहीं, अरे से भी नहीं जोड़ सकते, वहां से भी नहीं जोड़ सकते, यानी अथवा से जोड़ सकते, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर, ठीक है। समुच्चय बोधक अव्यय कौन हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट दोस्तों खंड का में एंटर कर चुके हैं, तो वीडियो को लाइक और जो भी सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। कहता है कि उद्धव तुम हो अति बरबागी, अपरस रहस असने तघाते नाहिन मन अनुरागे, पुरैन पात रहल जल भीतर तात रस देना दागे, ज्यो जल महा ते की गगरे बूंद न तगो लागे, प्रीति नदी में पाओ न बोरियो दृष्टि रूप न प्रागे, सूरदास अबला हम भोरे गुरचाटे जो पागे। चलिए प्यारा सा आपका दोस्तों यहाँ पर गद्यांश दिया गया है और ये दोस्तों आपका पहला चैप्टर से लिया गया है, ठीक है। कहता है इस पद के रचयिता कौन है, तो सूरदास दोस्तों इस पद के रचयिता है, पद के रचयिता कौन है, तो सूरदास है, ठीक है।
मैं दोस्तों आपके लिए एक वीडियो बनाया था जिसमें सभी लेखक कवि का नाम था, साथ में जन्म था दोस्तों, कौन से कवि कौन से पाठ लिखा उसका सभी का नाम था। अगर नहीं देखे तो दोस्तों देख लीजिएगा, बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो था दोस्तों। उसके लिए आपका अगर वीडियो देख लेते दोस्तों तो उससे जितना भी अगर कवि से रिलेटेड प्रश्न है दोस्तों एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, ठीक है। चलिए बाईस नंबर का था दोस्तों कि गोपिया किसके अनन्य भक्त थी? तो गोपिया दोस्तों कृष्ण के अनन्य भक्त थी और ऑप्शन बीस का राइट आंसर होगा। तेईस नंबर का था पुरैन पात का क्या अर्थ होता है? पुरैन पात का मतलब दोस्तों क्या होता है? कमल का पत्ता होता है, यानी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। चलिए चौबीस नंबर का है कि गोपिया ने उद्धव के व्यवहार की तुलना किससे की है? तो गोपिया ने उद्धव के व्यवहार की तुलना दोस्तों कमल के पत्ते और तेल के मटके से की है, ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। चलिए अब नेक्स्ट दोस्तों कहता है पच्चीस नंबर क्या कहता है कि किस महीने में चारों तरफ हरियाली छा जाती है, आट नहीं रही कविता के आधार पर बताइए। तो कविता के आधार पर क्या बताना, अट नहीं रही कविता के आधार पर दोस्तों फागुन माह में जो है हरियाली छा जाती है, ठीक है। जिस प्रकार से फागुन माह में नए नए पत्ते उगते हैं, ठीक है, आम के जो है फल लगते हैं दोस्तों, उसी प्रकार से हरियाली इसकी छाने की बात करिए, ठीक है। चलिए छब्बीस का था उत्साह और अट नहीं रही है, इन दोनों कविताओं के कवि कौन है? तो उत्साह और आट नहीं रही है इन दोनों कविता के कवि दोस्तों सूरदास त्रिपाठी निराला हो जाएंगे, ऑप्शन बीस का हो जाएगा। इसलिए कह रहे हैं कि जो वीडियो नहीं देखा है, ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चाहे तो दोस्तों आप एंड स्क्रीन में देख सकते हैं, आपको जो मिल जाएगा, ठीक है, कवि का नाम, ठीक है। कहता है सत्ताईस के किसके मुस्कान इतनी मोहक है कि मुर्दे में भी जान डाल सकती है? तो दोस्तों नन्हे बच्चों यानी कि नन्हे शिशु की जो है मुस्कान जो इतना मोहक होता है कि वो मुर्दे में भी जान डाल सकता है, ठीक है, ऑप्शन सी इसका हो जाएगा। चलिए अट्ठाईस कथा की फसल कविता के अनुसार बताइए कि फसल किसका बदलता बदलता हुआ स्वरूप है? तो दोस्तों सूरज की किरणों का बदलता हुआ स्वरूप है, यानी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं प्रश्न है नेक्स्ट दोस्तों एक गद्यांश है, तो गद्यांश को हम लोग नहीं पढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि आपको दोस्तों बिना गद्यांश के अगर एग्जाम में प्रश्न देगा तो कैसे बनाइएगा। चलिए उनतीस नंबर की ओर बढ़ते हैं, कहता है कि बेटे के मरने पर बाल गोविंद भगत क्या कर रहे थे। चलिए अब ऐसे गद्यांश पढ़ते हैं तो दोस्तों आपको जो बनाने में मजा भी नहीं आता और समझ में भी नहीं आता। चलिए बिना समझे बिना बनाए हम लोग जो गद्यांश को पढ़ेंगे तब तो आपको समझ में आएगा। तो बेटे के मरने पर दोस्तों बाल गोविंद भगत क्या कर रहे थे? तो गा रहे थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट तीस नंबर कहता है कि भगत जी का बेटा कैसा था? तो भगत जी का बेटा कैसा था? बाल गोविंद का भगत बेटा दोस्तों ये सुस्त और बोदा सा था, ठीक है। और बाल गोविंद के कितने बेटे थे? सभी का आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट आना चाहिए, ठीक है। बाल गोविंद के कितने बेटे थे नीचे आना चाहिए कमेंट में सभी का जवाब। और इकतीस नंबर कहता है कि भगत की जो पतोहू थी ये कैसी थी? तो भगत की पतोहू दोस्तों सुभग और सुशील होने के साथ साथ घर की पूरी प्रबंधिका भी थी, ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। चलिए बत्तीस कहता है कि बोधा का क्या अर्थ होता है? बोधा का मतलब होता है दोस्तों कम बुद्धि वाला होता है, ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, कहता है कि नेताजी का चश्मा पाठ में पान वाला किस तरह का व्यक्ति था? तो नेताजी के चश्मा में पान वाला दोस्तों एक मोटा हंसमुख और खुशमियाज वाला व्यक्ति था जिसकी तोंद निकली हुई थी, जो कुछ भी बात करता था या हंसता था तो उसकी तोंद दोस्तों उछल कूद करते थे। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं चौंतीस नंबर क्या कहता है कि नेताजी का चश्मा पाठ में नेताजी की प्रतिमा किस चीज की बनी हुई थी? तो नेताजी के चश्मा दोस्तों पाठ में नेताजी का जो प्रतिमा मूर्ति था वह संगमरमर पत्थर की बना हुआ था, ठीक है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा संगमरमर पत्थर, ठीक है, मार्बल का। चलिए।
पैंतीस नंबर कहता है कि नेताजी की मूर्ति पर चश्मा कौन बदलता था? काफी महत्वपूर्ण सवाल है दोस्तों, काफी बार बोर्ड एग्जाम में पूछा है और बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। पैंतीस का सही जवाब नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट आना चाहिए, ठीक है, सभी का आना चाहिए, ठीक है। चलिए छत्तीस कहता है कि नेताजी का चश्मा पाठ के लेखक कौन है? तो नेताजी का चश्मा पाठ के लेखक दोस्तों मैं अभी आपको बताया कि लेखक से जितना भी प्रश्न दोस्तों मैं करा चुका हूँ, नहीं देखे तो देख लीजिएगा, ठीक है। स्वयं प्रकाश हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों बिना जो आप जो चश्मा पहनते हैं तो स्वयं पहनते हैं, तो इसका जो एक ट्रिक था दोस्तों कि स्वयं प्रकाश इसका राइट आंसर हो, ठीक है, जो चश्मा पहनता है वो स्वयं पहनता है। चलिए अब नेक्स्ट दोस्तों एक गद्यांश है जो कि माता से माता का आंचल से लिया गया है। चलिए इसका प्रश्न देखते हैं, कहता है कि प्रस्तुत गद्यांश के किस पाठ से लिया है? तो प्रस्तुत गद्यांश दोस्तों की माता के आंचल से लिया गया है, ठीक है, इसको पढ़ लीजिएगा और ऐसे भी कहानी आप पढ़ चुके हैं, ठीक है। लेखक क्या खेलते थे दोस्तों? तो लेखक जो है नाटक खेलते थे, ठीक है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। उनचालीस का था इस गद्यांश में किस मेले की चर्चा की गई है? तो इस गद्यांश में दोस्तों ददरी का मेले का चर्चा किया गया है। और रहरी किसे कहते हैं? तो दोस्तों रहरी दोस्तों अरहर दाल को कहते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आज का ये वीडियो चालीस मोस्ट इंपोर्टेंट VVI MCQ प्रश्न के साथ समाप्त होता है। अगर वीडियो अच्छा लगता है वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और एंड स्क्रीन पर दोस्तों आपको लेखक का जो नाम है सोहरा उसको क्लिक कीजिए और पूरा लेखक का नाम जानिए। चलिए मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।